ना बेड ना ही ऑक्सिजन ऐसी हालातों में समय पर उप्चार ना मिलने से एक व्यक्ति की जान चनिके यह चित्र ब्रह्मपुरी में देखने को मिला कोरोना का कहर विक्राल रूप ले चुका है चारोर लाशों के धेर चाय हुए है मौत का आतंग नजर आ रहा है लोग दरगर मरीज को लेकर दौड रहे है लेकिन कहीं बेड नहीं तो कहीं वेंटिलेटर नहीं कहीं ऑक्सिजन नहीं तो कहीं इंजक्शन नहीं ऐसी हालातों में मरीज के परीजन करे तो क्या करे आखिर अपनों को ही अपने सामने आज दम तोड़ते हुए विवश होकर दे देखने को मिला जहां एक पत्नी ने विवश होकर अपने ही सामने अपने पत्नी को कम तोड़ते होए देखा। और ना ही ऑक्सिजन जिसे उसका समय पर इलाज नहीं हो सका। आखिरकार पत्नी भाग दोड़ कर उसे ब्रह्मपुरी के विस्तानंद चोग के प्रवासी निवारा में लेकर आई। ऐसे में करीब सुबस साड़े साथ आट बचे के दोरान उस वेक्ति का इलाज ना होने से उ को तक कांतिन संसकार क्या ग्या कोरोना की इतनी भयावस्तिती को देखते हुए इस घटना से लोगों में शोकांतिक अव्यत्त की जा रही है। इस इलाखे में बड़े भैमाने पर कोरोना बाधित निकलने पर भी स्पानिक नगर प्रशासन, पालक मत्री इनकी और से कोई सुधारना फोटे नहीं दिखाईते रही है। ऐसा आरोप आमाद्मी पार्टी के चद्रपुचिला उपाध्धेक्षा वीजे सिध्धावार ने किया है। पिछले एक सब्ता में 529 कोरोना बाधित निकलने से तहसिल में चिंता का वातरल है। लेकिन इस शेत्र की प्रतिन दुर्दवे मृत्यु जाला। दुर्दवे मृत्यु यासाठी की तहला बेड मिडाल नाही, ऑक्सिजेन मिडाल नाही, आणि मनुन बश्येड मदेस तहला मृत्यु पतकरावा लागला। लेकिन दुखत घटना है। राज्जा चे मदत आनि पुनार्वसन मंत्री, जिल् दुर्द धरेली आहे, आनि आमचे पालक मंत्री विजे बढ़ेट्टिवार या कड़े लक्षे न देता, मुंबई ची लोकल कधी चालो हुईल, होनार की नाही, कशी चालो हुईल, या बदलत बुलत आहे। तेन्ची मदत आनि पुनर्वसन मुना साथी आहे, हामता मुंद आहे, हुई नाहे, हुई ऱ ए